प्रिय विद्यार्थियों, आज BA part first paper first भौतिक भूगोल का एक टॉपिक लेंगे, महासागरीय तली का उच्चावच, relief of the ocean floor. सागरीय तली भी भूमि के धरातल की तरह ऊंची नीची पाई जाती है। महासागरीय तली में भी महाद्वीपीय धरातल की भांति विविध उच्चावच आकृतियाँ जैसे पर्वत, कटके, ज्वालामुखी शिखर, उभार, पठार, ढाल, द्रोणियाँ, खाइयाँ, कंदराएँ, विस्तृत मैदान, पठार आदि पाई जाती है। महासागरीय तली में भी ज्वालामुखी ज्वालामुखी विस्फोट व भूकंपीय घटनाएँ होती है। अतः महासागरीय तली के उच्चावच व भू आकृतियों का अध्ययन करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। स्थल की ऊंचाई व महासागरों की गहराई को उच्चतादर्शी वक्र द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इसके आधार पर महासागरीय तली को निम्न चार उच्चावच मंडलों में विभक्त किया जाता है। पहला है महाद्वीपीय निमग्न तट, दूसरा है महाद्वीपीय ढाल, तीसरा गहरे सागरीय मैदान और फोर्थ है महासागरीय गर्त। अब पहला लेते हैं महाद्वीपीय निमग्न तट। महाद्वीपों का किनारे वाला वह भाग जो उथले सागर जल से आवृत रहता है, महाद्वीपीय निमग्न तट कहलाता है। या इसको इस तरह भी कह सकते हैं, समुद्र तल का वह भाग जो महाद्वीपीय तट से जुड़ा होता है और जो 150 से 180 मीटर उथले सागर जल से ढका रहता है, महाद्वीपीय निमग्न तट कहलाता है। अतः महाद्वीपीय निमग्न तट समुद्र का वह अति मंद ढाल वाला भाग है जो महाद्वीपों के चारों ओर फैला रहता है। दूसरा लेते हैं महाद्वीपीय, इसी में अपन आगे चर्चा करते हैं महाद्वीपीय निमग्न तट की उत्पत्ति। महाद्वीपीय निमग्न तटों की बनावट, विस्तार आदि में अनेक विविधता पाई जाती है। अनेक वैज्ञानिकों का मत है कि महाद्वीपीय मग्न तट महाद्वीपीय चबूतरा का सागर की ओर निकला हुआ भाग होता है। सागरीय तरंगे व लहरें अपरदन द्वारा विस्तृत चबूतरे का निर्माण करती है, जिस पर नदियों व लहरों द्वारा निक्षेप होने लगता है। कालांतर में निक्षेप ठोस व सघन हो जाते हैं, वह महाद्वीपीय मग्न तटों का निर्माण हो जाता है। कुछ विद्वानों के अनुसार मग्न तटों की उत्पत्ति निक्षेपण प्रक्रिया द्वारा हुई है। अपरदन कारक हिमानी नदियाँ आदि महाद्वीपों से पदार्थों का अपरदन कर सागरीय भाग में जमा करती रहती है। इस प्रकार का सेल चूर्ण समुद्र तट के निकट जमा हो जाता होता है, जिससे मग्न तटों का निर्माण होता है। थर्ड, महाद्वीपों व महासागरीय तली से ऊपर उठने वाली संवहन तरंगे महाद्वीपों व महासागरों के मिलन स्थान पर नीचे की ओर चलती है। इस कारण संपीड़न होने से महाद्वीपीय किनारा अवतलित हो जाता है और मग्न तट का निर्माण होता है। फोर्थ, कुछ विद्वानों के अनुसार कभी कभी महाद्वीपीय किनारों पर समानांतर भ्रंशन की क्रिया होती है, जिस कारण लंबी लंबी दरारें पड़ जाती है। फिर महाद्वीपीय किनारों का भाग लंबवत रूप से धंस जाता है, जो जलमग्न तट होकर मग्न तट का रूप धारण कर लेता है। सागर तल में गिरावट के कारण अपरदन से बने मग्न तटों के उदाहरण बहुत है। कुछ विद्वानों के अनुसार जहाँ पर सागरीय तरंगें अधिक वेगवती व सक्रिय होती है, वहाँ अपघर्षण द्वारा अधिक कटाव होने से क्लिफ का निर्माण होता है। धीरे धीरे क्लिफ के आधार पर अपरदन बढ़ने से क्लिफ का अगला भाग टूटकर अलग हो जाता है। इस प्रक्रिया के लंबे समय तक चलने से विस्तृत अपरदित प्लेटफॉर्म का निर्माण हो जाता है, जिस पर सागरीय जल का विस्तार हो जाता है और मग्न तटों का निर्माण हो जाता है। कभी कभी विवर्तनिक शक्तियों के अधिक सक्रिय होने पर महाद्वीपीय भाग में सागर की ओर सामान्य झुकाव हो जाता है। अब लेते हैं महाद्वीपीय मग्न ढाल। महाद्वीपीय निमग्न तट और गहरे सागरीय मैदान के मध्य तीव्र ढाल वाले भाग को महाद्वीपीय मग्न ढाल कहते हैं। निमग्न तट के आगे जहाँ ढाल प्रवणता एकदम तीव्र हो जाती है, वहीं से मग्न ढाल का आरंभ होता है, जो आगे क्रमशः मंद होता हुआ महाद्वीपीय उभार से मिल जाता है। महाद्वीपीय मग्न ढाल को प्रवणता विभिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न होती है। औसत ढाल प्रवणता पाँच डिग्री होती है। महाद्वीपीय मग्न ढालों के निर्माण के बारे में कुछ विद्वानों का विचार है कि इनका निर्माण सागरीय तरंगों द्वारा अपरदन के कारण हुआ है।
जबकि अनेक भूवैज्ञानिक इन मग्न ढालों की उत्पत्ति विवर्तनिक हलचलों के कारण मानते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि कहीं कहीं महाद्वीपीय मग्न तटों से वलन उत्पन्न होने व लंबे समय तक एकत्रित हुए निक्षेप के कारण महाद्वीपीय ढालों की उत्पत्ति हुई होगी। गहरे सागरीय मैदान। अगाध सागरीय मैदान सागरीय महासागरीय तली का सर्वाधिक विस्तृत भाग होते हैं, जिनकी गहराई तीन हज़ार से छः हज़ार मीटर तक होती है। इन मैदानों का ढाल सामान्य मिलता है। समस्त महासागरीय क्षेत्रफल के लगभग 75.9 परसेंट भाग पर सागरीय मैदान का विस्तार पाया जाता है, परंतु विभिन्न महासागरों में इनके क्षेत्रफल के प्रतिशत में भिन्नता मिलती है। अटलांटिक महासागर में सागरीय मैदान के कम विस्तार का कारण महाद्वीपीय निमग्न तट का अधिक विस्तार है। महासागरीय जल के नीचे ये मैदान अत्यंत विस्तृत होते विस्तृत होते हैं, जिन पर तीव्र ढाल के अभाव के बावजूद भिन्न भिन्न प्रकार की स्थलाकृतियाँ पाई जाती है। इन गहरे मैदानी भागों में कहीं कहीं लंबे लंबे तथा पतले कटक पाए जाते हैं, जिनके किनारे तीव्र ढाल वाले होते हैं तथा कहीं कहीं ये कटक सागरीय जल तक या उसके ऊपर भी दिखाई देती है। इन विस्तृत सागरीय मैदानों पर सागरीय जीवों, पौधों तथा क्षारीय पदार्थों के निक्षेप मिलते हैं, किंतु इन पर अपरदन से प्राप्त मलबा व तलछटों का पूर्णतः अभाव मिलता है। कहीं कहीं ज्वालामुखी उद्गारों से निःसृत पदार्थों के जमाव भी मिलते हैं। अब लेते महासागरीय गर्त। महासागरीय गर्त से तात्पर्य महासागरों के नितल पर पाए जाने वाले सबसे अधिक गहरे भाग से भागों से है। कुल महासागरीय नितल के लगभग सात प्रतिशत सेवन परसेंट भाग पर इन महासागरीय गर्तों का विस्तार मिलता है। आकार की दृष्टि से महासागरीय गर्तों को दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, खाइया, दूसरा द्रोणिया। उन गहरे भागों को खाइया कहते हैं जो प्राय लंबे, संकरे तथा चापक चापकार होते हैं और जिनके पार्श्ववर्ती भाग तीव्र ढाल वाले होते हैं। इनकी स्थिति प्राय तट के सहारे पर्वतीय श्रृंखलाओं के समान मिलती है। द्वीपों के सहारे भी गहरे गर्त देखने को मिलते हैं।
अब लेते हैं अंत्य सागरीय कंदराएं। महाद्वीपीय मग्न तट तथा मग्न ढाल पर महासागर के अंदर वी आकार की दीर्घ तथा गहरी कंदराएं पाई जाती है, जिनके पार्श्व तीव्र ढाल वाले होते हैं। इन्हें अंत्य सागरीय कंदराएं या कैनियन कहा जाता है। ये कंदराएं नदियों द्वारा स्थल पर निर्मित कैनियन के समान होती है। निर्माणक प्रक्रम के आधार पर इनके दो प्रकार होते हैं, हिमानी द्वारा निर्मित कैनियन, हिमानी के अलावा अन्य प्रक्रमों या शक्ति से निर्मित कैनियन। द्वितीय प्रकार के कैनियन संख्या में अधिक मिलते हैं तथा इनका आकार गहरा तथा लंबी खाई के समान होता है। कुछ अपवादों को छोड़कर अंत्य सागरीय कंदराएं तट के लंबवत होती है तथा बड़ी बड़ी नदियों के मुहाने के सामने पाई जाती है। स्थलीय तथा अंत्य सागरीय कैनियन की अनुप्रस्थ तथा अनुदैर्ध्य परिच्छेदिकाओं में कमी अंतर में ढाल भिन्न भिन्न हुआ करता है, परंतु उनका औसत ढाल एक पॉइंट सात प्रतिशत है। जो कैनियन नदियों के मुहाने के सामने स्थित है, उनकी लंबाई अधिक व ढाल कम होता है। ये आज अपन ने महासागरी महासागरी तली का उच्चावच में महाद्वीपीय निमग्न तट के बारे में चर्चा की, महाद्वीपीय ढाल के बारे में, गहरे सागरीय मैदान, महासागरीय गर्त और अंत्य सागरीय कंदराएं के बारे में अध्ययन किया।